Hello friends, आज मैं आपको इस video में बताने वाला हूं कि yt studio के audience retention में एक मैसेज लिखकर आता है जिसमें लिखा रहता है no audience retention data available for this videoyet, processing can take up to two days. तो इसका मतलब क्या है और इससे आप क्या समझ सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको इस video में विस्तार से समझाने वाला हूं। क्योंकि जब आप इसको ओपन करते हैं, यहाँ से ओपन करते हैं तो इस तरह का डेटा यहाँ पर दिखाई देता है और यहाँ पर कोई भी डेटा शो नहीं करता है। तो ये क्या मतलब है, ठीक है ना। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि ये मैसेज लिखकर क्यों आता है तो इस video को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहिएगा। और अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो प्लीज़ technical ratnakar चैनल को subscribe कर दीजिएगा। तो चलिए हम video में आगे बढ़ते हैं। इस मैसेज का मतलब ये होता है कि जैसे मैं इसको क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पर क्लिक कर दिया तो जो यहाँ पर डेटा आने वाला है उसकी प्रोसेसिंग चल रही है। मतलब कि जो यहाँ पर डेटा आने वाला है उसको आने में दो दिन का टाइम लगेगा, दो दिन तक प्रोसेसिंग चलेगी, उसके बाद यहाँ पर डेटा आएगा जो इस video का audience retention है, ठीक है ना। किस तरह का डेटा आएगा उसको मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से बैक करता हूँ और दूसरे video में चलता हूँ जिसमें ये डेटा आ चुका है। जैसे मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ सेकंड वाले video में, और इसके बाद यहाँ गो टू video analytics पर क्लिक कर दूंगा। तो ये देखिए इस तरह का डेटा जो है तो दो दिन बाद आपको उस video में दिखाई देगा। जैसे इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ, इस पर क्लिक करने के बाद ये डेटा जो है तो उस video में दो दिन बाद दिखाई देगा, ठीक है ना। तो इसी तरह आप समझ सकते हैं कि उस मैसेज का मतलब क्या है। और अगर आप intro, top movement, skip, dip इनके बारे में जानना चाहते हैं तो मैं आपको उसके लिए एक video बना दूंगा और उसका link आई बटन पर दूंगा और डिस्क्रिप्शन पर भी इसकी link मैं दे दूंगा, तो आप वहां से देख सकते हैं कि इन चारों का मतलब क्या होता है, ठीक है ना। तो I hope कि ये video आपको समझ में आ गया होगा और ये video आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये video आपको अच्छा लगा है तो technical ratnakar चैनल को subscribe कर दीजिएगा। Thank you, जय हिंद।